आप यूपी के संसद हैं इसलिए मैं उत्तरप्रदेश को लेकर एक सवाल पूछूंगी कि वहाँ पर जो ये अंटी कन्वर्जन लॉव आया है उसे जब जिहाद लॉव भी कहते हैं ये जो लॉव भी मुसल्मान लड़के के साथ शादी करना चाती है समाज उसे पहली बात तो करने नहीं देता और जब वो हिंबत करके करना भी चाथी है तो अब इस लॉव के तहट उससे और भी सब्जुगेट किया जाएगा अलग किया जाएगा लड़के को जेल में डाल देंगे ये सब सबको पता था कि ये होने वाला है इसके बावजूद उत्रप्रदेश से शुरू हो के बहुत से राजियों में ये एंटी कन्वर्जन लॉग को मिस्यूज होने का डर है नहीं हमारा तो यह कहना है कि कंवर्जन होना ही क्यों चाहिए पर यह तो संभिधान में हैं कि मैं यहां देखता हूं कि कहीं-कहीं तो सामोहिक धंद धर्म परिवर्तन का सिलसला च एधरigare यह सिलसला, बंद भर्म के लोगों से मुस्लिम समाज के लोग सादी करने के लिए कन्वर्जन कराना, मैं समझता हुं कि इसे मैं ब्यक्टियत तुरूप से उचित नहीं मानता हूँ. पिर उसका हाँ होता है, मतलब अगर कोई करना चाहता है, कन्वर्ट करना चाहता है, कर आया जाता है ऐसे भी मामले आया है इसके इस तोनों को स्वाभावी कुरूप से शादी होना और जबरन अथवा लालच देकर धर्म परिवरतन कराके शादी करना दोनों में बहुत बड़ा अंतर है और मैं समझता हूं कि सरकारों ने जो कानून बनाया है इन सारी चीजियो को ध्यान में रखकर बनाया है जब ऐसे केसेज आते हैं सर तो फिर वो जो इमेज होता है बीजे पी गवर्मन का की एक जबरन हिंदूत्वा पॉलिसी जो है एक हिंदू धर्म को आगे बढ़ा कर दूसरे धर्मों को नीचा दिखाना ये एक पॉलिसी मैटर है समझा जाता ह कहीं ने मैं तरह मानता हूंगा जो सच्चा हिंदू होगा वज्याति पंथ अथ्वा मधभ के अधार पर कोई भेद भाव नहीं करेगा